सागर में मानव तस्करी के मामले में गिरफ्तार आरोपी बसंती के घर से पकड़ाए कोलकाता निवासी युवक से पुलिस ने पूछताछ की है। पूछताछ में युवक ने संदेहास्पद जवाब दिए, दस्तावेज भी नहीं दिखा पाया। उसके पास सिर्फ एक आधार कार्ड पुलिस को मिला, लेकिन उस आधार कार्ड पर युवक की फोटो भी नहीं थी। सख्ती से पूछताछ की तो आरोपी अंतुर राय निवासी सिंथोलिया गोपाल नगर कोलकाता ने बताया कि वह कुछ समय पहले बसंती के संपर्क में आया था। उसकी बहन से फोन पर बात होती थी, फोन पर ही मिलने की और शादी करने की बात हुई। इसके बाद वह कोलकाता से सागर शादी करने के लिए आया था। यदि लापता बच्चियां समय रहते पुलिस को नहीं मिलती तो हो सकता था कि आरोपी बसंती उन्हें इस कोलकाता के युवक को बेच देती। मामले में पुलिस ने कोलकाता निवासी आरोपी अंतुर राय को मानव तस्करी के प्रकरण में आरोपी बनाया है। महिला थाना प्रभारी संगीता सिंह ने बताया कि आरोपी को न्यायालय में पेश किया गया, जहां से कोर्ट ने जेल भेज दिया। मामले में आरोपी बसंती और अंतुर से जुड़ी अन्य जानकारियां खंगाली जा रही हैं। पूछताछ में बच्चियों ने बताया था कि आरोपी बसंती पहले उससे शराब बिकवाती थी। बसंती ने उसकी तीन अलग-अलग स्थानों पर शादी कराई थी। उसने बताया कि बसंती ने किसी बच्ची को साथ लेकर आने का बोला था, नहीं लाने पर भाई पर झूठा केस दर्ज कराने की धमकी दी थी, जिस कारण आठ साल की बच्ची को साथ लेकर आई थी। जिसके बाद पुलिस ने बसंती को गिरफ्तार कर पूछताछ की। मामले में आरोपी बसंती के खिलाफ मानव तस्करी की धाराओं में प्रकरण दर्ज कर कोर्ट में पेश किया था। कोर्ट से बसंती को जेल भेज दिया गया था। सागर के जयसिंह नगर थाना क्षेत्र के ग्राम वीरपुरा से 30 जुलाई को 14 और 8 साल की दो बच्चियां लापता हुई थीं। परिवार वालों ने तलाश किया, लेकिन वे दोनों कहीं नहीं मिली, जिस पर परिवार के लोगों ने थाने पहुंचकर शिकायत की। शिकायत पर पुलिस ने प्रकरण दर्ज कर जांच शुरू की। जांच के दौरान सामने आया कि 14 वर्षीय किशोर के साथ 8 साल की बच्ची गई है। तलाश करते हुए पुलिस करीला क्षेत्र में पहुंची, जहां दोनों बच्चियां मिली थीं। Bureau report, Virat 24 news.